किया आप वीडियो को लाइक कर सकती हैं तो मूवी के स्टार्ट होते ही हम मूवी की मेन करेक्टर एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम सोफी होता है आज से कुछ सानों पहले सोफी एक स्केटर थी यानि कि वो स्केटिंग किया करती थी और वो इतनी अच्छे स्केटर थी कि वो दुनिया की बेत्रेन स्केटर में से एक थी लेकिन पिर इसकी बाद उसके साथ एक हादसा हो गया जिसकी बज़ों से उसकी आँखों के रोशनी चली गई यानि कि वो ब्लाइंड बन गई और अब उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता जिसकी वज़ों से अब उस पेचारी की पूरे जिन्दगी बदल गई लेकिन खैर अब पैसे कमाने के लिए जिन्दगी गुजारने के लिए वो एक हाउसीटर बन चुके है यानि के लोग उसे कुछ दिनों के लिए हायर कर लीती है ताकि वो उनके घर का खयाल रख सकी देखबाल कर सके और आज भी सोफी को एक लेड़ी ने अपने घर के लिए हायर किया है इसलिए अब सोफी उसके घर जाने की तैयारी कह रही है अपना सारा समान पैक कर लेने की बाद सोफी चुके से अपने घर से निकलने की कोशिश करती है लेकिन तबी उसी उसकी मदर देख लेती है इसलिए वो सोफी से पुछती है कि तुम कहां पर जा रही हो और वो पर समान लेकर जिस पर सोफी कहती है कि ममा असल में मैं अपने काम पर जा रही हूँ इसके बाद सोफी की मौम उसे ये भी पूछती है कि तुम्हारी अकाउट में 4200 डॉलर्स किसने बीजी है जिस पर सोफी अपनी मॉम को बताती है कि असल में मैंने अपना एक फैन पेज बनाया हुआ है जहाँ पर लोग मेरे काम से इंप्रेस होकर मुझे एक्स्ट्रा मनी दी दीती है लेकिन ऐसा कुछ नहीं था और सोफी जूर बोल रही थी असल में सोफी जिसके घर पर भी जाती थी वो वहाँ से वाइन की दो तिन बोटल्स को चुरा कर ओन लाइन बेच दीती है पैर कुछ टाइम की बाद वो एक गाड़ी की जरीए उस लेड़ी के घर तक पहुन जाती है जहां वो लेड़ी उसे बताती है कि कली मेरे टिवोस हुई है जिसके वज़से कुछ दिनों के लिए मैं वोकेशन्स पर जा रही हूँ ताकि मिरे जहन बहल सकी और मैं तोड़े रिलेक्स हो जाऊं यहां पर वो लेड़ी सोफी को अपनी बिली का ख्याल रखने के लिए भी कहती है और कुछ दिर के बाद ही वो वहाँ से चली जाती है अब यहां पर हम दिखती हैं कि इस लेड़ी का घर काफी बड़ा है खेर अब इसी तरह उसकी बातों को फॉलो करते हुए सोफी एक वाइन सेलर के पास पहुचती है जहां पर अलगरत तरह की बहुत सारे वाइन्स रखी गए थी और तब यहां पर सोफी वाइन की एक बोटल चुराने लगती है जिसकी कीमेत तकरीवन 4500 डॉलर्स ती लेकिन जो सोफी का दोस्त होता है वो उसे ऐसा करने से मना करता है तो इस बज़ہ से सोफी को गुसा जाता है और वो उसे नरास हो जाती है जिसकी बज़े से वो कॉल कट कर दीती है कुछ टाइम की बाद सोफी अपने मुबाइल में एक वाइस मेसेज को सुनती है जो कि असल में उसकी मौम का था जिसमें वो सोफी को एक एप को इंस्टॉल करने के लिए कह रही होती है उस एप का नाम होता है सीफॉर मी जो सर्फ और सिर्फ ब्लाइन लोगों के लिए ही बनाई गई थी ताकि ब्लाइन लोगों को यानि कि ऐसे दुगों को जो देख नहीं सकते उन्हीं लाइफ कॉल के जरीए गाइड किया जा सके खरहर अब सोफी उस मेसेज को इगणॉर कर कि स्मोकिंग करने के लिए गर से बाहर चली जाती है लेकिन खुलती से घर का डोर पीचे से लॉक्ट हो जाता है अना कि सोफी उसको खुलने की कोशिश भी करती है लेकिन वो उसे नहीं खुलता जिसकी वज़से सोफी काफ़ी खबरा जाती है इसलिए अब वो अपने दोस्त को कॉल करने की कोशिश करती है लेकिन फिर वो उसे कॉल नहीं करती और रुक जाती है क्योंकि अभी कुछ टाइम पहने ही तो उसका अपने दोस्त के साथ जगरा हो गया इसके बाद सोफी को अपनी मौम की बताय हुई वो एप याद आती है यानि कि से फॉर मी इसलिए सोफी उस एप को इंस्ट्रॉल कर लीती है यह सब कुछ सोफी अपने मुबाइल में वोईस कमांड के जरिये कर रही थी फैर एप को इंस्ट्रॉल करने की बाद अब वो सर्वर से कनेक्ट हो जाती है जहाँ पर कॉल एक लड़की को लड़ जाती है सोफी यहाँ पर उसे अपनी प्रॉब्लम बताती है और दरबाजा खोलने में उसकी मदद करने के लिए कियती है लेकिन वो लड़की उसकी मदद तो नहीं करती वलकि वो अजीब सा बेहेव कर रही होती है जिसकी वज़े से सोफी कॉल बंद कर दीती है इसकी बाद सोफी दुबारा से कॉल मिलाती है और अब की बार कॉल लगती है एक लड़की को जिसका नाम केली होता है तब यहाँ पर कैली वीडियो कॉल के जरी सोफी की मदद करती है और वो उसे गर के बैक डोर से गर के अंदर जाने के लिए कियती है लेकिन वर्फ जमने की बज़े से वो डोर जाम हो जाता है तब यहाँ पर कैली सोफी को डोर कुलने का तरीका बताती है जिससे follow करते हुए सोफी आकरकार उस डोर को खोलने में कामयाब हो ही जाती है लेकिन तबी घर का अलाम बच जाता है जहां सोफी केली की मदद से बड़े मुश्किन से उस अलाम को बन करती है अब क्योंके केली ने सोफी की हेल की थी इसलिए सोफी उसे first priority पर set कर दीती है ताके सोफी को जब भी मदद की ज़रूरत हो तो call सिधा केली को जाए अब रात को सोने से पहले हम देखती है के सोफी अपने laptop में skaters के बारे में documentary सुन रही होती है क्योंके उसे अभी भी बहुत शोक था skating करने का पर कुछी दिर की बाद उसे नीदानी लगती है और वो सोच जाती है इसके बाद सेंचिफ्टो कर जाता है इस घर के बाहर जहां पर हम देखती है कि वहाँ एक गारी आके रुकती है जिन मेंसे तीन लोग बाहर आते हैं जो कि असल में तीनों चोड़ थी जो इस घर में मुझो सिक्रेट सेफ में रखें दस मिलियन डॉलर्स चुराने के लिए आए थी आते ही वो लोग घर को डिस अलाम कर दीते हैं दोर खुलने के बाद वो घर के अंधर आ जाते हैं तिर जो वो लोग सेफ पो कोलने के कोशिश कह रही होती है तो तब ही सोफी को उनकी आवाजे सुनाए दिने लगती हैं जिसके वजह से उसके आंग खुल जाती है तब सोफी जिल्दी से उठती है और चेक करने के लिए जाती है तब उसी डगनी लगता है कि शायद ये आवाज उस बिल्ली की होगी जो के खेल रही होगी इसलिए वो उसकी गली में बंदी पट्टे का अनाम बचा दीती है तब अनाम बचती एक चोर फुरनी समझ जाता है कि जरूर गर में कोई न कोई मुझोद है इसलिए उसी टॉर्च लाइट की हल्प सी वो गर की हॉल में चेक करने के लिए जाता है कि आकर महापर कौन है जहां वो उस बिल्ली को यहां पर बैटा हुँ दीखता है इसके बाद वो वापिस अपने चोर साथी के पास आकर उसे कहता है कि मुझे पूरा यकीन है कि इस गर में जरूर कोई न कोई तो है तो इसलिए मैं चेक करकी आता हूँ दब तक तुम सीव को खौने के कोशिश करो इसके बाद जैसे वाच चोर चेक करने के लिए जा रहा होता है तो तबी सोफी का हाथ एक बोटल पर लग जाता है जोकर नीचे गिर कर तोड़ जाती है और साथ साथ सोफी का मुबाइल भी नीचे गिर जाता है अवास को फूलो करते हैं वो जोर उसी तरह बढ़ता है लेकिन सोफी जिल्दी सी अपना मुबाइल उठा कर दूसरे रूम में चली जाती है और अब वो हेल्प के लिए फोरन ही पोलिक्स को कॉल कर दीती है जहाँ ओपरेटर उसे केती है कुछ देर तक पुलीस वहाँ पर पहुंच जाएगी यनि कि आपकी घर पहुंच जाएगी इसके बाद सोफी कॉल करती है केनी को और वो उसे सब कुछ बताती है जिस पर केनी कहती है कि टेक है लिकिन अब तुम आइस्ता इस्ता करकी आगी बढ़ो तब उसकी बात मानकर सोफी वीडियो केमरा आउन करके उसकी कही की मताबिक आगी बढ़ती है जिहाँ पर केनी सोफी को बताती है कि तुमारे बिल्कुल सामने एक आदमी है जोकि असल में एक सेफ को खोलने की कोशिश कर रहा है परक कुछ दिर की बाद वो दूसरा चूर भी वहाँ पर वापीस आजाता है जिहाँ वो कॉल करकी अपने बोस को बताता है कि मुझे पूरा एकीन है कि गर में जरूर कोई ना कोई तो है इससी बज़ेसे एक बाद फिर वो गर को चेक करने के लिए जाता है जहाँ सोफे चुपते चुपते वहाँ से भागने के कोशिश कर रही होती है लेकिन तबी अचानक सी उसके सामने वो चोर आजाता है जो सोफी को बकर लीता है जहाँ बाद में वो सोफी का मुबाइल लेकर केली की कॉल को डिस्कनेक्ट कर दीता है पीर जैसे वो लोग सोफी को मारने वाली होते हैं तो सोफी उनसे क्याती है कि दिखिए पलीज मुझे मारने से पहले मेरी बागाओर से सुन ले मैं आप लोगों के बारे में किसी कोबी कुछ नहीं बताउंगी और मैंने तो आप लोगों के चेरे भी नहीं देखे कि आप लोग कौन हो। क्यूंकि मैं देख नहीं सकती, मैं ब्लाइंड हो। पिर जो वो जोर सोफी की मुबाइल में उसकी कौन हिस्ट्री देखता है तो पुलिस का नमबर देखकर वो सोफी से पुछता है कि तुमने तो कोईल केट दिये और 20 मिनिट में पुलिस यहां पर आ जाएगी तो पुलिस को क्या कोईगी तब यह सुनकर सोफी उन से कहती है कि मैं पुलिस को कहे दूंगी कि जो अलाम बज़ा था जिसकी वज़सी मैं डर गई थी वो अलाम असल में खलत पज़ गया था क्यूंकि उस अला हिस्सा दे देना इसके बाद वह चौर अपने बोस को कॉल करकी इस बारे में सब कुछ बताता है जहां पर वह चौर सोफी को इस प्लैन में शामिल करने के लिए मान जाता है इसके बाद सोफी पुलिस को कॉल करती है और पुलिस को यहां पर आने के लिए मना करती है लिकिन अधिदिर के बाद वो फीमेल ऑफिसर वहांपर पहुँन छाती है, जहां सोफी उसे ये यकीन दिलाने की कोशिश करती है कि मेरे इliटिफ यहांपर और कोई भी नहीं है, इसके बाद वो female officer बार बार सोफी से पोशने लगती है कि देखो मेरी बार सुनो घबराओ नहीं अगर तुम्हें कोई परिशानी है तो मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ इसके बाद वो आफिसर वहां से जाने लगती है लेकिन तब यह चानक से उस चोर का फोन बचने लगता है जो कि वहाँ पर सामने ही पास में पड़ा हुआ था जिसके बाद आफिसर फोन उठाकर सोफी को देती है जहां पर सोफी कॉल अटेंड करती है यहाँ वो बोस हालात की बारे में सोफी से पूचता है लेकिन सोफी उसकी बाद का जवाब नहीं देती और जूटी मुटे बातें करके वह फोन बन बन कर दीती है तो यह देकर आफिसर दुबारा से यहां से जाने लगती है लेकिन तबी पुलिस की कॉल उस आफिसर की पा जाती है चेक करने के लिए जहां वो चुर अच्छानक सी उसके सामने आकर स्रेंडर कर दीता है और कहता है कि यहां पर मैं गुशा हूँ यहां पर बस मैं ही हूँ इसलिए मैं खुद को आपके हवाले करता हूँ और आप मुझी अपने साथ ले जा सकती हो लेकिन उस ओफिसर को दिदी ताई लेकिन उस जोर पे गुले चिना दीती है और वो गुली ऊसे चूकर कुज़र दाल कर जोड सी उसका गला दबाह दी ताई जिसकी वजह सी उस ओफिसर की वहीं पर ही मौत हो जाती है अब इस दुरां ऑफिसर की गन को टबारन ही वहां से बाहर बाग जाती ह जहां वो इसके बाद दुबारा सी C4Me एप के जरीए केली को कॉल करती है जहां पर केली उसकी मदद करती है और उसे रास्ता समझाती है जहां आगे जाकर सोफी एक रूमें छुपकर बैठ जाती है लेकिन कुछ देर में एक चोर उसे ढूंटती हुए यहां पर पहुन जाता है और वो फोरण ही सोफी को सरेंडर करने के लिए केता है लेकिन केली सोफी को मुबाइल की कैमरी का एंगल सेट करवा कर उस चोर पर गोली चिलाने का बोलती है जहाँ पर सोफी ऐसा ही करती है और वो उस चोर को शूट करके मार डालती है इसके बाद सोफी तुबारा से घर के अंदर चली जाती है जहाँ पर अचानक सी दूसरा चोर उसके सामने आ जाता है तब यहाँ पर केली तुबारा से सोफी को कैमरी का एंगल टे करने के लिए कहत त्वोड़ी तेर के लिए कौन डिस्कनेक्ट हो जाती है जहाँ पर सोफई अन्दाज़े से ही उस चौर पर गोलियाँ चलाने लगती है लेकिन उनमेंसे एक भी गोली उस चौर को नहीं लगती है इसलिए वो बच्टे हुए सोफी की तरफ भी बढ़ने लगता है। लेकिन तभी connection दुबारा से वापीस आजाता है। जहाँ पर केली दुबारा से सोफी को गोलियां चिलाने के लिए बोलती है। थिए वो दुबारा से गोलियां चिलाने लगती है। लेकिन इस बार गोलियां सीदğा जाकर उसके सीने मी लगती है। जिसकी वजोसे ये दूसरा चौर भी यही पर है मारा जाता है। उधर वो तीसरा चौर लोकर को गोल लेता है। लेकिन तब इतनी ही दीर में वहाँ पर सोफी भी पहुंँ जाती है। उसके हाथ में गन देकर वो चूर कहता है कि दिखो रुको ना तुम जो जानती हो और ना मैं तुम्हें जानता हूँ। तो इस लिहाँ से हमारी कोई भी दुश्मनी नहीं है। मैं तो बस अपने हिस्सी की पैसे उठाऊँगा और यहां से चला जाऊँगा। इसके बाद वो चूर अपने पैसे उठाकर वहां से जाने लगता है। लेकिन सोफी तुबारा से उस पर गन वायट कर दीती है। तब यहाँपर केयली सोफी से कहते हैं के जिनटी करू उस पर गोले चलाओ, वह बिल्कुर निशानी पर है। उस से पहले सोफी ही अनदाज से उससे शूट करकी उसे जान से मार डालती है। खेरा कुछी दियों की बाद चोरों का लीडर यहां पर पहुन जाता है जहां पर आकर वो देखता है कि उसकी तीनों साथी तो मर चुकी है अब क्यूंकि वो सोफी के बारे में जानता था इसी बजोसी वो उसे डोड़ने लगता है लेकिन तब तक सोफी चुप चुकी होती है इसकी बाद सोफी उसका दियान बटकाने के लिए गर के सारे लाइट को आफ कर देती है ऐसा करती है सोफी वहां से बागने लगती है जहां वो लिडर अंदीरी में उस पे गोलिया चलाने लगता है उसके पास ही जिसके लाइट देकर सोफी अंदाजे से ही उस पे गोलियां चलाने लगती है लेकिन उसे गोली नहीं लगती वो बच जाता है जिसकी बाद वो सोफी को पकर डीता है और उसका गला दुआने लगता है लेकिन तबीयापर सोफी के हाथ में वाइन की एक बोटल लग जाती है इसलिए उस बोटल को उस लीडर के सर में दे मारती है भी वो उसी बोटल से उस लीडर के सर पर मार मार कर उसके सर को कुचल दीती है जिसकी वज़े से उसकी भी यही पर ही मौत हो जाती है इसकी बाद हम पुलिस की गाड़ी का अलाम सुन्ते हैं यानि की पुलिस उसे रइस्क्यू करने के लिए आ गई है और अब उसे किसी भी किसम का कोई भी खत्रा नहीं है इसके बाद हमें कुछ दिनों بعد की कहानी दिखाई जाती है जिसमें सोफी की मतल सोफी को होस्पिटल से बाहर दा रही होती है इसी तरह एक हफ़ते बाद हम सोफी को स्केटिंग करते हुए देखते हैं यानि कि सोफी के टंग जो पहले जखमी थी अब वो बिल्गल टेक हो चुकी है अब यहाँ पर मैं आपको कुछ पाइट्स लेयर कर दीती हूँ मैं आपको बताती हूँ कि असल में उन चोरों का लेडर कौन था और उसे उन पैसों के बारे में कैसी पता था असल में चोरों का वो बोस उस लेड़ी का हस्बिन था जिसका ये गर्ट था ये जिससे उस लेड़ी ने डिवोस लेनी थी इसलिए उसका हस्बिन उन पैसों पर खोदे कबजा करना चाहता था और सोफी ब्लाइंड होने की बाबा जोद भी स्केटिंग इसी वजह से कर पा रही थी क्योंकि उसने स्केटिंग की काफ़ी अच्छी ट्रेनिंग ले थी क्योंकि जेस सटी मैंने आपको बताया था क्यों वही त्रिन स्केटर्स में से एक थी इसी वजह से तो ये सब कुछ उसके लिए असान था इसी के साथ ही ये मूविय ही पर एंड हो जाती है थेंक यू फॉर वाचिंग